वन्स गें फ्रेंड वैलकम टू यूर चैनल जिसका नाम है टैग गरीप मैं हूँ आपका दोस्त नमीन आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके अंड्रोड से जुड़ी प्रोब्लम के सॉल्यूशन पर क्या होता है दोस्तो जैसे ही आप अपने प्ले स्टोर से किसी भी एप्लिकेशन को इंस्टाल करते हैं और इंस्टाल कर लेने के बाद दोस्तो आप जैसे अपने मुबाइल की होम स्क्रीन पर आते हैं और वहाँ पर उसको सर्च करते हैं उसको उपन करने के लिए जाते हैं ल मुझे कहीं पर भी यह application देखने को नहीं मिल रही है अगर आप भी face कर रहे हैं इस परकार की problem तो आपको हमारे इस वीडियो में हमारे साथ end तक बने रहना है क्योंकि इस वीडियो के अंदर में इसका complete solution आपको बताने वाला हूँ तो गाई ज़्यादा समय नगवात हुए start कर लेते हैं अपनी इस वीडियो को आपको बता देते हैं किस परकार आप इस problem को shout out करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इसके solution पर जाने से पहले मैं आपसे गुजारिस करूँगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और आपने पुटक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है बैल आइकन को press नहीं किया है तो please बैल आइकन को press कर हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो के notification सबसे पहले मिलते रहे इसके साथ ही गाई जिस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए तो चलिए दोस्तों बढ़ते इसके solution की तरफ आपको सबसे पहले क्या करना है जो आपके mobile की setting होती है इस पर click कर देना है उसके बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ scroll करना है और यहाँ पर apps वाला option देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर click करना है फिर आपके सामने इस तरह का interface आएगा, यहाँ पर आपको मैन falsch apps पर click करना है फिर आपके सामने इस तरह कान एक नया interface आ जाता है, तो आपको उपर right side में three dots देखने को मिलती है आपको इन पर tap कर देना है जहांसे दोस्तों आपको यहां पर एक option देखेगा reset app preferences आपको इस पर click कर देना है मैं यहां से इस पर click नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जो मैं यहां से video recording कर रहा हूँ जैसे मैं reset app reference करूँगा तो वो यहां से automatically close हो जाएगा तो guys आपको just reset app preferences पर एक बार click कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपको यहां सर्च बार में सर्च करना होगा system launcher तो guys जैसे ही आप यहां पर system launcher सर्च करेंगे तो इस तरह की application आपके सामने आ जाती है अलग-अलग mobile के अंदर अलग-अलग यह application हो सकती है तो guys मैं यहां पर Redmi Ami का mobile योज़ी कर रहा हूँ तो मुझे यहां पर यह इस तरह से so हो रही है तो आपको इस पर click कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको नीचे से clear data पर click करना है और यहां से इसका कर देना है clear all data यहां से इसका clear all data कर लेने के बाद दोस्तों आपको चेक करना है कि आपकी problem solve हुई है या नहीं अगर problem same agitage बनी हुई है तो आपको यहां से एक step back आ जाना है और यहीं search बारे में इस बार आपको search कर देना है play store जैसे आप यहां play store search करते हैं play store वाली application आपके सामने आएगी आपको इस पर click करना है और उसी तरह से इसका भी आपको कर देना है यहां से clear all data clear all data कर देने के बाद दोस्तों आपको यहां से back आ जाना होगा आपको mobile की setting में आ जाना है और mobile की setting में उपर ही आपको एक search बार दिखेगा आपको यहां पर search कर लेना है hidden apps तो hidden apps वाला option आपके सामने आ जाएगा आपको इस पर tap करना होगा और यहां पर दोस्तों आपको चेक करना है जो भी आपकी application है उसके सामने अगर यह button enable हो रखे है तो आपको इसको यहां से disable कर देना है और यहां से बिल्कुल ही back आ जाना है back आ जाने के बाद दोस्तों हमें यहां पर चेक करना है जो हमारी application है वो हमें यहां पर show होने लग जाएगी और हम उसका असानी से यूज़ कर पाएंगे तो गैज इस तरह से जो आपकी problem है इसका solution हो जाता है जो आपकी installed app है वो आपके mobile की home screen पर देखने को मिल जाते है तो गैज आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जैस्ट इतना ही पता ना था अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो अमीद करूँगा आप हमारे चैनल को subscribe करेंगे और इस वीडियो को भी लाई करेंगे